Hello dear students, myself Rajnesh Kumar. बच्चों आज के इस वीडियो सेशन में हम क्लास एट का मैथमेटिक्स का जो चैप्टर नंबर फाइव है डाटा हैंडलिंग, उसका कुछ और बेसिक्स रह गए हैं, थोड़ा सा बेसिक्स ये करेंगे और उसके बाद हम फर्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। तो बच्चों चैप्टर है हमारा डाटा हैंडलिंग। तो पिछले वीडियो में बच्चों आपको मैंने डेटा के बारे में बताया था कि डेटा कितने प्रकार का होता है, ठीक है। तो बेसिकली मैंने बताया था कि जो कॉमा कॉमा डाल के जो ओरिजिनल लेंदी फॉर्म में डेटा होता है आ, उसको क्या बोलते हैं, रॉ डेटा बोलते हैं। फिर उसी को हमने क्या है टेबुलेट कर दिया, प्रॉपर क्लासीफाई करके टेबल के ऊपर प्रेजेंट कर दिया जिससे कि यूज करना आसान हो जाए। तो उस प्रकार का जो डेटा होता है उसको टेबुलेटेड डाटा या फिर क्लासिफाइड डाटा और या फिर आ, क्या बोलते हैं उसको, टेबुलेटेड हो गया, क्लासिफाइड हो गया, आ, या फिर उसको हम बोलते हैं अरेंज डाटा भी कह सकते हैं उसको, ठीक है कि नहीं क्या। और उसके बाद एक हो गया हमारा क्या, जो टेबुलेटेड डाटा होता है उसके मैंने बताया था कि टेबल्स के ऊपर प्रकट कर दिया उसको, ठीक है। अब उसी टेबुलर डाटा में हमने दो अलग अलग चीजें देखी थी। अगर लेफ्ट साइड में हमारा जो है वो सिंगल वैल्यूज होती हैं तो उसको हम बोलते हैं डिस्क्रीट डाटा, और अगर हमारा क्लास इंटरवल के रूप में है तो वो हमारा क्या हो गया, ग्रुप डाटा हो गया। अभी ग्रुप डाटा जो होता है क्लास इंटरवल में उसमें भी दो प्रकार के हो गए, continuous data and discontinuous data. तो कंटिन्यूअस डाटा में क्या होता है, किसी भी एक क्लास इंटरवल की जो अपर लिमिट होती है और अगले क्लास इंटरवल की जो लोअर लिमिट होती है वो सेम होती है। जहां से एक क्लास एंड होती है अगली वहीं से चालू होती है। जैसे जीरो से टेन, टेन पे खत्म हो गई तो अगली टेन से स्टार्ट होगी, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, थर्टी से फोर्टी। इस प्रकार का जो डेटा है लेफ्ट साइड में अगर क्लास इंटरवल ऐसे हो तो कंटिन्यूस डेटा कहलाता है। और यदि हमारा आ, क्या है आ, जो क्लास इंटरवल्स हैं वो क्या है, पहले इंटरवल का अपर लिमिट और अगले इंटरवल का लोअर लिमिट अलग अलग हो। जैसे मान लीजिए मैंने ले लिया जीरो से फोर, फिर फाइव से नाइन, तो पहले इंटरवल का अपर लिमिट फोर है और अगले इंटरवल का लोअर लिमिट फाइव है, अलग अलग हो गया। तो इस प्रकार का डेटा डिसकंटिन्यूअस डेटा कहलाता है। समझ में आ गया? तो ये सारे अलग अलग मैंने चीजें कल बताई थी, पिछले वीडियो में बताई थी मैंने। आज हम बच्चों देखेंगे जो डेटा है उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कितने प्रकार का होता है। तो आपके सिलेबस में तीन चीजें दी हुई हैं। तो किसी भी डेटा को हम ग्राफ के माध्यम से यदि रिप्रेजेंट करें तो तीन मेन प्रकार के इसमें ग्राफिकल पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन होगा। पहला है हमारा क्या, बार ग्राफ है, दूसरा हमारा क्या है, हिस्टोग्राम है, और तीसरा हमारा क्या है, पाई चार्ट है, ठीक है। तो वन बाय वन इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे बच्चों, किन केसेस में बार ग्राफ बनेगा, किन केसेस में हिस्टोग्राम बनेगा और किस केसेस में क्या बनेगा, पाई चार्ट बनेगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारा बार ग्राफ कहाँ पे हम बना सकते हैं, ठीक है। चलिए तो बच्चों एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं बच्चों कि सपोज हमारे पास क्या है, एक बुक डिपो जो है ना, बुक डिपो, उसका डेटा है कि बुक डिपो ने, उसका मेन काम बुक बेचना होता है, तो बुक डिपो ने अलग अलग महीनों में कितनी कितनी किताबें सेल की, कितनी किताबें बेची। तो ये हमने पांच महीने का डेटा लिया बच्चों। अप्रैल महीने में बुक डिपो ने 600 किताबें बेची, मई महीने में उन्होंने 500 बुक्स बेची, जून में 200, जुलाई में 400 एंड अगस्त में 350, ठीक है ना। तो लेफ्ट साइड में हमने महीना लिखा है, राइट साइड में जो है नंबर ऑफ बुक्स सोल्ड लिखा है। तो अब बच्चों इसका हमको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करना है, ठीक है। तो जब भी ऐसा कोई डेटा हो एक जानकारी आपको शब्दों में दी गई हो, वर्बल हो, और दूसरी जानकारी आपको नंबर्स में दी हो, तो हमेशा ध्यान रखेंगे, हमेशा बार ग्राफ बनेगा। जो आपको न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशन दी गई है वो हमेशा एक्स एक्सिस पे प्लॉट की जाएगी नीचे, और जो आपको जो वर्बल इंफॉर्मेशन एक्स एक्सिस पे और जो न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशन है this will be plotted along Y axis. समझ में आ गया कि नहीं क्या? तो एक्स एक्सिस पे हम ये महीने लिखेंगे और वाई एक्सिस पे हम क्या लिखेंगे, हम नंबर ऑफ बुक्स सोल्ड लिखेंगे। इसी को फ्रीक्वेंसी भी बोल सकते हैं। तो चलिए तो देखेंगे ये हमारा क्या है, बार ग्राफ कहलाएगा, ठीक है। तो देखेंगे हमने नीचे जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, एक्स एक्सिस, उसमें मैंने महीने लिख दिए। तो बराबर बराबर दूरी पे आप क्या एक एक या दो दो सेंटीमीटर से या ग्राफ पेपर ले लें या कॉपी में बना सकते हैं। बराबर बराबर दूरी पे हमने क्या कर दिया, महीनों के नाम लिख दिए। अप्रैल है, मई है, जून, जुलाई एंड अगस्त, ठीक है। और जो लेफ्ट साइड में हमने जो वाई एक्सिस है उस पर हमने बुक्स की क्या है वैल्यूज लिखनी है, कितनी बुक्स सेल की गई है, ठीक है ना। तो देखेंगे लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा होगा कि देखो नंबर्स हमारे। अब ये जो नंबर ऑफ बुक्स सोल्ड, इसमें आपको रेंज पता करनी पड़ेगी डेटा की। रेंज मतलब सबसे छोटी वैल्यू और सबसे बड़ी वैल्यू। तो सबसे छोटी वैल्यू 200 है और सबसे बड़ी वैल्यू 600 है। तो 200 से लेकर 600 तक सारी वैल्यूज आ जानी चाहिए। और नॉर्मली देखो 50 के मल्टीपल्स में, तो एक काम करते हैं हम 100 का टेबल लिख लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक एक सेंटीमीटर पे 100 100 छोड़ के वैल्यूज लिख लेते हैं। 100, 200, 300, 400, 500, 600। बच्चों हम 50 का टेबल में भी लिख सकते हैं, तो सेंटीमीटर 12 लग जाएंगे, आपका ग्राफ थोड़ा बड़ा बन जाएगा, ठीक है। तो मैंने एक एक सेंटीमीटर को 100 से शो कर दिया, ठीक है, तो स्केल हो जाएगी, ठीक। तो यहाँ पे सपोज हमने 100 का टेबल लिख लिया, आप चाहे तो 50, फिर 100, फिर 150, फिर 200, फिर 250, फिर 300 एंड सो ऑन, इस प्रकार से भी ले सकते हैं। वाई एक्सिस पे हमने लेफ्ट साइड में यहाँ लिख दिया क्या, नंबर ऑफ बुक्स सोल्ड, समझ में आ गया। वाई एक्सिस पे यहाँ क्या लिख दिया हमने, नंबर ऑफ बुक्स सोल्ड, और नीचे यहाँ लिख देंगे हम मंथ, ठीक है कि नहीं क्या, ये पक्का लिखना है एरो मार्क करके, ठीक। अब देखते हैं हमारा जो डेटा था वो क्या था, हमारे टेबल पे चलते हैं हम। आ, ओके जी, चलिए तो टेबल देखेंगे ध्यान से आप लोग। टेबल में आपको अप्रैल महीने में दिख रहा है 600 बुक्स। अप्रैल महीने में क्या दिख रहा है आपको, 600 बुक्स दिख रही है। तो देखो अप्रैल में हमने क्या है, एक बार बना दिया, और ये बार की ऊंचाई कितनी रखनी है, 600 के बराबर रखनी है, ठीक है। इसी प्रकार से जो मई महीना है उसमें बार की ऊंचाई कितनी आएगी, 500, तो 500 के सामने तक बार की हाइट है। उसके बाद देखेंगे आप कि जो हमारा जून महीना है, जून महीने में जो बुक्स सेल की गई है 200 है, तो जून महीने के फ्रंट में देखेंगे बार की ऊंचाई कितनी है, वो 200 है, ठीक है। जुलाई महीने में 400 है एंड अगस्त महीने में 350 है। अब इसमें जरूरी चीज ये ध्यान रखनी है, जितने भी हमने वर्टिकल बार्स बनाए हैं जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है नंबर ऑफ बुक्स सोल्ड, ये आपस में टच नहीं है, इनके बीच में गैप्स हैं, समझ में आ गया। तो इस प्रकार का डेटा कहलाता है बार ग्राफ। इस प्रकार का जो हमारा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, इसको क्या कहते हैं, बार ग्राफ। तो ये जो वर्टिकल बिल्डिंग से बार्स हमने बनाए हैं, ये इनके बीच में गैप्स होते हैं, ये आपस में टच नहीं होते हैं। तो एक्स एक्सिस पे जो भी हमने चीजें लिखी है ये वर्बल इंफॉर्मेशन है, इसको हम क्लास इंटरवल के रूप में, वैल्यूज के रूप में प्रकट नहीं कर सकते, ठीक। लेकिन अगर सपोज हमको जो लेफ्ट साइड में, जैसे मैंने बताया, यहाँ पे हमको क्या दिया हुआ है, मंथ दिए हुए हैं ना, लेफ्ट साइड में इस तरफ हमको मंथ दिए हुए ये, अगर यहाँ पे महीनों की जगह सपोज हमको क्या आ जाता, संख्याएँ आ जाती, वैल्यूज आ जाती, तो उस केस में जो हमारा डेटा का जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होगा उसमें हम हिस्टोग्राम बनाएंगे। तो वो हम देखेंगे नेक्स्ट वाले पार्ट में हिस्टोग्राम, ठीक है कि नहीं क्या। चलिए, तो आ, समझ में आ गया आपको। तो ये क्या है हमारा बार ग्राफ। तो याद क्या रखेंगे आप, बार ग्राफ में जो बार्स होते हैं वर्टिकल, इनके बीच में गैप होते हैं, आपस में टच नहीं होते, और एक्स एक्सिस पे जो जानकारी है वो वर्बल इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है ना। चलिए अब हम आगे चलते हैं बच्चों, हिस्टोग्राम क्या होता है वो देख लेते हैं हम। चलिए एक और डेटा है बच्चों, ये डेटा जो आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है, ये सपोज आपके क्लास में कुछ बच्चे हैं और बच्चों के द्वारा टेस्ट में स्कोर किए गए मार्क्स हैं, समझ में आ गया। तो मान लीजिए थर्टी टू मार्क्स तक का टेस्ट होता है एंड जीरो से लेकर के एट मार्क्स जो हैं ये स्कोर करने वाले बच्चों की संख्या है फाइव, ये देखेंगे यहाँ पे। फिर एट से सिक्सटीन मार्क्स जितने बच्चों ने स्कोर किए उसकी संख्या है एट। इसी प्रकार से सिक्सटीन से ट्वेंटी फोर जितने बच्चों ने मार्क्स स्कोर किए उसकी संख्या टेन है, और ट्वेंटी फोर से थर्टी टू मार्क्स स्कोर करने वाले बच्चों की संख्या है सिक्स। तो ये फ्रीक्वेंसी हो गया हमारा। अब ये जो हमने लेफ्ट साइड में बच्चों डेटा लिखा हुआ है क्लास इंटरवल के नीचे, देखो ये कंटिन्यूअस डेटा है, ग्रुप्ड डेटा भी है, क्लासिफाइड डेटा भी है, टेबुलेटेड डेटा भी है, बट ये कंटिन्यूअस है। कैसे पता लगा? फर्स्ट क्लास इंटरवल की देखो अपर लिमिट एट है और अगले क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट एट है, सेम टू सेम हो गई। इसी प्रकार से सेकंड क्लास इंटरवल जहां खत्म हो रहा है अपर लिमिट सिक्सटीन, तो थर्ड क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट सिक्सटीन है। फिर थर्ड क्लास की अपर लिमिट ट्वेंटी फोर, तो लोअर क्लास जो है, जो फोर्थ क्लास है उसकी लोअर लिमिट क्या है ट्वेंटी फोर है। तो एक क्लास इंटरवल की अपर लिमिट और अगले क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट यदि सेम टू सेम होती है तो इस प्रकार का डेटा कंटिन्यूअस डेटा कहलाता है, और अगर ये अलग हो तो डिसकंटिन्यूअस डेटा कहलाएगा। और टेबल के रूप में कुछ भी लिख दिया तो tabulated data, process data, classified data सब एक ही बात होती है, समझ में आ गया। तो कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी। क्लास इंटरवल में देखो डबल डबल वैल्यूज लिखी, रेंज लिखी, अगर यहाँ पे सिंगल वैल्यू दिखाई दे उसी को हम डिस्क्रीट डाटा कह देते हैं, समझ में आ गया। सिंगल वैल्यूज मतलब डिस्क्रीट डाटा हो गया। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको, ठीक है ना। अभी पिछले और इस वाले क्वेश्चन में फर्क क्या है बच्चों, पिछले में हमने यहाँ मंथ लिखे थे लेफ्ट साइड में, यहाँ पे अब देखो वैल्यूज आ गई। तो अगर दोनों तरफ वैल्यूज हो तो जो चीज बनेगी वो हिस्टोग्राम कहलाएगा। यहाँ पे जो बार्स होते हैं वो चिपक करके आएंगे, लगातार आएंगे, ठीक है। चलिए अब सबसे पहले जो हमारा क्लास इंटरवल होता है बच्चों, इसको हम नॉर्मली एक्स एक्सिस पे प्लॉट करते हैं। कौन से एक्सिस पे? एक्स एक्सिस पे। और जो फ्रीक्वेंसी होती है उसको प्लॉट करते हैं हम किस पे? वाई एक्सिस पे। क्लियर है? चलिए तो आ, अब देखेंगे जो हमारा इंटरवल है उस पर गौर करेंगे, जीरो से एट, एट से सिक्सटीन, सिक्सटीन से ट्वेंटी, ट्वेंटी, सिक्सटीन से ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर से थर्टी टू, एट एट का गैप है। तो हमने क्या कर दिया यहाँ पे देखेंगे जो एक्स एक्सिस है ना बच्चों, एक्स एक्सिस पे हमने लिख दिया मार्क्स और वाई एक्सिस पे लिख दिया हमने फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना। अब बराबर बराबर दूरी पे हम निशान लगा लेंगे और जीरो से लेकर के हम इंटरवल्स लिख लेंगे। तो देखो पहला इंटरवल जीरो से एट था तो जीरो से लेकर के पहले डैश पे एट लगा देंगे, फिर अगले डैश पे सिक्सटीन, फिर अगले डैश पे ट्वेंटी फोर, अगले डैश पे थर्टी टू। तो पहला जो गैप है जीरो से एट ये फर्स्ट इंटरवल है, फिर एट से सिक्सटीन ये हमारा सेकंड इंटरवल है। तो देखो ये हमारा फर्स्ट इंटरवल हो गया, ये हमारा हो गया फर्स्ट इंटरवल, यहाँ से यहाँ तक हो गया हमारा सेकंड इंटरवल, यहाँ से यहाँ तक हो गया थर्ड इंटरवल और यहाँ से यहाँ तक हो गया फोर्थ इंटरवल। तो यदि हम लेफ्ट साइड में जो लिखा गया डाटा है क्लास इंटरवल्स, इसको यदि हम वाई एक्स एक्सिस पर रिप्रेजेंट कर दें तो इस प्रकार से कंटिन्यूअस हम वैल्यूज लिख पाएंगे। समझ में आ गया कि नहीं क्या? चलिए अब जो फ्रीक्वेंसी थी हमारी उसको हमने देखो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दिख रही है आपको, फ्रीक्वेंसी फाइव, एट, टेन और सिक्स है। तो इसमें से बच्चों सबसे छोटी तो फाइव है, सबसे बड़ी वाली टेन है। तो हमको टेन तक वैल्यूज लिख देंगे तो वन टू थ्री हमने वैल्यूज लिख ली। तो एक एक सेंटीमीटर में हम क्या one two three four five six seven eight nine ten तक हमने वैल्यूज लिख दी, ठीक। अब चेक करते हैं बच्चों कि क्या, ओके, तो अभी हम चेक कर लेते हैं क्या ये वैल्यूज जो है जो हमने टेन तक लिख दी है, आ, क्या इस पे आ, हमारा बार ग्राफ बनेगा। तो चलिए चेक करते हैं अभी हम कैसे बनेगा हमारा। तो सबसे पहले देखेंगे पहला इंटरवल जीरो से एट और इसके सामने लिखा है फ्रीक्वेंसी फाइव, तो जीरो से एट के ऊपर जो हमारा बार बनेगा उसकी ऊंचाई कितनी होगी, फाइव। तो फाइव के सामने एक लाइन खींच करके हमने पहला बिल्डिंग बना दी बार, ठीक है। अब जो सेकंड वाला जो बार बनेगा ना बच्चों वो बिल्कुल चिपक करके बनेगा, गैप नहीं होगा, एट से ही वापस स्टार्ट हो जाएगा। तो देखो हमारा अगला जो क्लास इंटरवल है एट से सिक्सटीन है और एट से सिक्सटीन के सामने क्या लिखा हुआ है, एट लिखा हुआ फ्रीक्वेंसी। तो एट से सिक्सटीन के सामने जो भी बार बनेगा उसकी ऊंचाई देखिए कितनी हो गई, आठ हो गई। समझ में आ गया। इसी प्रकार से जो थर्ड बार है सिक्सटीन से ट्वेंटी फोर, इसकी ऊंचाई टेन होनी चाहिए। जो तो थर्ड बार है देखो सिक्सटीन से ट्वेंटी फोर, उसकी ऊंचाई हमने कितनी की हुई है, टेन की हुई है, ठीक है नहीं है फ्रीक्वेंसी के सामने। और इसी प्रकार से जो लास्ट बार है उसकी ऊंचाई ट्वेंटी फोर से थर्टी टू जो है क्लास इंटरवल उसके सामने सिक्स है, तो लास्ट वाला बार कितना है, सिक्स ऊंचा है, ठीक है, उसके सामने सिक्स लिखा है, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या है हमारा ये क्या बन गया, हिस्टोग्राम बन गया। समझ में आ गया। तो बच्चों ये हमारा तैयार हो गया क्या, हिस्टोग्राम। तो आपको पूरा मैं डायग्राम दिखा देता हूँ, ये देखिए आपको, ठीक है कि नहीं क्या, ये देखिए आपको पूरा दिख रहा है अभी अच्छे से स्क्रीन पे। तो क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी क्या है, अगर इस फॉर्म में डेटा होता है दोनों तरफ नंबर्स है, मतलब वाई एक्सिस पे भी नंबर्स हैं फ्रीक्वेंसी और एक्स एक्सिस पे भी नंबर्स हैं। इस प्रकार का डेटा का क्या बन जाएगा बच्चों, हिस्टोग्राम बन जाएगा, ठीक है कि नहीं क्या। चलिए अब आपकी टेक्स्ट बुक में जो एक्सरसाइज है आपके बच्चों, कौन सी वाली, फर्स्ट वाली, ठीक है। हम उसका एक फटाफट से फर्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर आगे हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो आपको जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो यही जानकारी मांग रहा है कि आपको सिचुएशंस दी अलग अलग डेटा की और पूछा गया है किस केस में तो हिस्टोग्राम बनेगा, और किस केस में बनेगा फ्रीक्वेंसी, ये सॉरी किस केस में बनेगा बार ग्राफ, ठीक है ना। चलिए तो मैं वन बाय वन आपको मैं पढ़ के बता देता हूं और रीजन के साथ हमको बताना है कि किस में क्या बनेगा और क्यों बनेगा, ठीक है कि नहीं है। चलो तो चलिए ये हमारा है क्वेश्चन नंबर वन एक्सरसाइज का, ठीक है कि नहीं। क्या हम कर रहे हैं बच्चों एक्सरसाइज 5.1, ठीक है। और बच्चों ये है हमारा क्वेश्चन नंबर वन। ओके जी, मैं पढ़ रहा हूं क्वेश्चन आपके लिए, ध्यान से सुनिएगा। For which of these, for which of these would you use a histogram to show the data. यहाँ पे चार अलग अलग चीजें हैं, कह रहा है कि किस केस में आपको हिस्टोग्राम बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे चार इंपॉर्टेंट केसेस है। पहला केस क्या लिखा है यहाँ पे, the number of letters for different areas in a postman's bag. The number of letters for different areas in a postman's bag. चलिए बच्चों सोच के बताइए, यहाँ पे अलग अलग एरियाज होंगे और एरिया का तो नाम से होता है एरिया, जैसे अपने नीम थाना में ले लीजिए, अभय कॉलोनी एक हो गया, आदर्श कॉलोनी एक हो गया, खेतरी मोड़ एक हो गया, ठीक है कि नहीं क्या, रेलवे स्टेशन कॉलोनी एक हो गया, जाखड़ कॉलोनी एक हो गया, अलग अलग जगह है, ठीक है कि नहीं क्या। तो मुझे बताइए अगर इसका डेटा बनाना होगा तो मान लीजिए अभय कॉलोनी के उसके पास पांच लेटर्स हैं, आदर्श कॉलोनी के आठ लेटर्स हैं, खेतरी मोड़ के दस लेटर्स हैं। तो बच्चों हमारा जो डेटा बनेगा ना उसमें क्या होगा, जो एक्स एक्सिस है ना उस पर तो एरिया का नाम लिखा आएगा और वाई एक्सिस जो होगा उस पर संख्या होगी लेटर्स की। तो बच्चों बताओ, एक तरफ तो वर्बल इंफॉर्मेशन है और दूसरी तरफ जानकारी नंबर्स में है, तो डेटा किस प्रकार का बनेगा, यहां बनेगा बार ग्राफ। क्या बनेगा यहां पे, यहां पे तो बार ग्राफ बनेगा। समझ में आ गया? तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, बार ग्राफ। क्लियर है बच्चों? क्या बनेगा यहाँ पे, बार ग्राफ बन जाएगा। समझ में आ गया? ठीक है, अभी हम करेंगे कौन सा वाला पार्ट, बी वाला पार्ट। चलिए बी क्या है बी पार्ट पढ़ लेते हैं। तो उसका रीजन समझ में आ गया? तो वहाँ क्या लिख देंगे बच्चों रीजन कि वहाँ पे जो लेटर्स हैं उसकी संख्या तो नंबर्स में होगी, लेकिन जो एरिया है that is a verbal information, so will not get class intervals. Data में क्लास इंटरवल नहीं होगा तब तक हिस्टोग्राम नहीं बनेगा, ठीक है ना। चलिए अगला हमारा है height of competitor competitors in an athletic meet. Athletic meet है, रेसिंग का दौड़ दौड़ है, एथलेटिक्स मतलब कोई भी गेम्स, ठीक है, रेसिंग ही हो सकती है यहाँ पे, ठीक है। तो उसमें क्या है, जो एथलीट्स हैं उनकी हाइट का डेटा चाहिए, तो the height of competitors, the height of competitors in an athletics meet, in an athletics meet, sports event है कोई, ठीक है कि नहीं क्या। चलिए अब बच्चों यहाँ पे हमने एक्सिस दो बना ली, एक्स एंड वाई। अब कॉम्पिटिटर्स जो है बच्चों उसकी हाइट किसमें होगी, सेंटीमीटर्स में होगी। तो मान लेते हैं नीचे हम इंटरवल्स बना देते हैं, सपोज 150 सेंटीमीटर से 160 सेंटीमीटर, 160 सेंटीमीटर से 170 सेंटीमीटर, 170 से 180, 180 से 190, इस प्रकार से हाइट का डेटा तो हम क्या एक्स एक्सिस पे लिख देंगे। और कितने कॉम्पिटिटर्स हैं, कितने एथलीट्स हैं, उसका डेटा हम लिखेंगे वाई एक्सिस पे, फ्रीक्वेंसी। समझ में आ गया? तो हाइट भी किसमें होगी, नंबर्स में होगी, और जो संख्या है कॉम्पिटिटर्स की वो भी नंबर्स में होगी। तो नीचे तो क्लास इंटरवल आ जाएगा, जैसे मैंने बताया ना, हाइट कहाँ से ले लेंगे, 150 से ले लो, उससे छोटा कोई नहीं होगा। मान लीजिए 150 से 160, 160 से 170, 170 से 180, 180 से 190 सेंटीमीटर, ठीक है। और इस प्रकार से जो वर्टिकल वाई एक्सिस है उस पर क्या ले लिया जाएगा, उस पर ले लिया जाएगा नंबर ऑफ कॉम्पिटिटर्स। मान लीजिए 150 से 160 सेंटीमीटर हाइट वाले एथलीट्स तीन हैं, फिर 160 से 170 वाले चार हैं, 170 से 180 सेंटीमीटर वाले दो हैं, 170, 180 से 190 सेंटीमीटर वाले एक है। तो जो फ्रीक्वेंसी है वो तो वाई एक्सिस से प्लॉट करेंगे, और नीचे भी संख्या आएगी ऊपर भी संख्या आएगी। तो इसलिए ये डेटा में क्या बनेगा बच्चों, हिस्टोग्राम बनेगा। क्या बनेगा, हिस्टोग्राम। तो क्या जवाब आएगा यहाँ पे, हिस्टोग्राम। रीजन क्या लिखेंगे बच्चों, because the data here can be represented in the form of continuous class intervals.
समझ में आ गया? हर जगह यही रीजन आएगा। समझ में आ गया? जो भी डेटा है यहाँ पे उसको हम क्लास इंटरवल के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जो एक्स एक्सिस पे जो डेटा आएगा, ठीक है। तो दोनों तरफ वैल्यूज आएंगी तो हिस्टोग्राम। क्लियर है मामला? चलिए आगे चल लेते हैं। करने जा रहे हैं पार्ट नंबर सी। क्या दिया हुआ है बच्चों? The number of cassettes produced by five companies. The number of cassettes produced by five companies. Clear है? चलिए तो क्या आएगा इसमें बताइए। तो बच्चों पांच कंपनीज हैं, उनके नाम होंगे कुछ ना कुछ, ठीक है। तो मान लीजिए कंपनी के नाम में A B C D E दे देता हूं, तो ये तो संख्याएं तो नहीं है, तो ये इंटरवल तो नहीं बना पाएंगी। तो जो एक्स एक्सिस है हमारा लेटा हुआ एक्सिस, हॉरिजॉन्टल एक्सिस, उस पर इन कंपनी के नाम आएंगे A B C D E. और मान लीजिए एक कंपनी ने कुछ कैसेट बनाई, दूसरे ने कुछ बनाई, तीसरे ने कुछ बनाई, तो जो संख्या है ना नंबर ऑफ कैसेट्स की, वो रिप्रेजेंट करेंगे हम वाई एक्सिस पे। तो एक तरफ वाई एक्सिस पे तो फ्रीक्वेंसी हो गया, नंबर्स हो गए, दूसरी तरफ तो नाम हो गया। तो ये डेटा कैसा आएगा? बार ग्राफ आएगा। समझ में आ गया? The data will be represented in the form of a bar graph. समझ में आ गया ना? तो यहाँ पे हिस्टोग्राम नहीं बन पाएगा क्योंकि दोनों तरफ वैल्यूज नहीं है यहाँ पे। क्लियर है? तो रीजन सेम ही है यहाँ पे बार ग्राफ क्यों? Because this data can not be represented in the form of continuous class intervals. Clear है? चलिए आगे चल लेते हैं। लास्ट पार्ट है हमारा डी पार्ट, ठीक है। ये कह रहा है the number of passengers boarding trains from 7 A M to 7 P M at a station. The number of passengers, boarding मतलब बैठना ट्रेन में, बोर्डिंग ट्रेन्स फ्रॉम सुबह सात से शाम के सात बजे तक, seven A M to seven P M, ठीक है, एट ए स्टेशन।
बच्चों यहाँ पे एक स्टेशन है और स्टेशन पे सात बजे से सात बजे, सुबह सात बजे से शाम के सात बजे तक कितनी संख्या में पैसेंजर्स ट्रेन पे चढ़े, इसके डेटा लेना है। तो बच्चों जो एक्स एक्सिस है ना, उस एक्स एक्सिस पे हम टाइम लिखेंगे और वाई एक्सिस पे लिखेंगे पैसेंजर्स की संख्या। तो एक्स एक्सिस पे टाइम कैसे लिखेंगे? जीरो के बाद में सपोज हम सुबह सात बजे से चालू करते हैं मामला, है ना, तो बारह बराबर पार्ट्स कर देंगे एक्स एक्सिस पे। तो पहला पार्ट लिखेंगे सेवन ए एम से एट ए एम, फिर एट ए एम से nine A M, nine A M से ten A M, ten A M से eleven A M, eleven A M से ट्वेल्व नून, फिर ट्वेल्व नून से one P M, one P M से टू पी एम, इस प्रकार से हम क्या है एक एक घंटे के इंटरवल्स ले लेंगे। तो यहाँ पे क्लास इंटरवल में डेटा विभाजित हो गया। और हम देखेंगे सेवन ए एम से एट ए एम के बीच में कितने लोगों ने ट्रेन में एंट्री ली, कितने लोग ट्रेन पे चढ़े, फिर एट ए एम से नाइन ए एम के बीच में कितने लोग ट्रेन में चढ़े, एंड सो ऑन, इसी प्रकार से निकाल लेंगे। तो वाई एक्सिस पे हमारा डेटा फ्रीक्वेंसी जो है नंबर्स में आएगा और एक्स एक्सिस पे भी क्लास इंटरवल बन गए एक एक घंटे के, तो दोनों तरफ बने ना क्लास इंटरवल्स। तो इसलिए ये जो डेटा है it can be represented in the form of what, histogram. समझ में आ गया ना, कैसा होगा यहाँ पे हिस्टोग्राम, समझ में आ गया क्यों? Because the data can be represented in the form of continuous class interval. Same reason लिख देंगे, because the data और कौन सा टाइम जो दिया हुआ है, ठीक है नहीं क्या, can be represented in the form of continuous class intervals. समझ में आ गया कि नहीं क्या? और इसी कारण से हम हिस्टोग्राम के रूप में इसको रिप्रेजेंट कर पाएँगे, ठीक है कि नहीं बच्चों? ये था बच्चों क्या आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट। समझ में आ गया, रीजन के साथ लिख लिया हमने, ठीक है। अब एक मैं ब्रीफ आइडिया आपको दे दूं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में, आपके लिए ये होमवर्क है, ठीक है। तो जो हमारा क्वेश्चन नंबर टू है बच्चों, वहां पे हमको बनाना है फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। समझ में आ गया कि नहीं क्या? और एक ग्राफ भी बनाना है बाद में, तो आप लोग सिर्फ टेबल बना लेंगे, फिर ग्राफ में समझाऊंगा, ठीक है। क्या बनाना है आपको, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। तो क्या है ये चीज हम देख लेते हैं बच्चों। एक डिपार्टमेंटल स्टोर है, मॉल टाइप है, ठीक है। और वहां पे बच्चों कौन कौन जाते हैं, कोई भी जा सकता है वहां पे, मैन भी जा सकता है, वुमन भी जा सकता है, बॉय भी जा सकता है और गर्ल भी, चार तरह के लोग जा सकते हैं। तो मैन के लिए इन्होंने सिंबल यूज क्या किया है, मैन के लिए यूज किया है कैपिटल एम, वुमन के लिए यूज किया कैपिटल डब्ल्यू, बॉय के लिए कैपिटल बी एंड गर्ल के लिए कैपिटल जी। ये चार प्रकार के लोग हैं जो कि डिपार्टमेंटल स्टोर में जाएँगे, ठीक है, और वो भी शुरुआत में सुबह सुबह पहले घंटे में, ठीक है, शॉपिंग के लिए जाते हैं। तो अभी बच्चों शुरू के एक घंटे के अंदर जैसे जैसे वो आते गए ना, तो उनका हमने क्या डेटा लिख लिया। तो वहां पे आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ डेटा, तो किस प्रकार से दिया हुआ डेटा दिया हुआ है, सबसे पहले लिखा है वहां पे डब्ल्यू, फिर लिखा है वापस डब्ल्यू, फिर लिखा है वापस डब्ल्यू। इसका मतलब क्या है, वुमन वुमन वुमन। शुरुआत ही वुमेन ने की है शॉपिंग की, बड़ा शौक होता है ना। उसके बाद चौथा पर्सन कौन आया, इट वॉज ए गर्ल। उसके बाद क्या आया, इट वॉज ए बॉय। फिर क्या हुआ, बॉय के बाद में क्या हुआ, दो बार वुमन, डब्ल्यू डब्ल्यू। फिर क्या हुआ, फिर एक मैन आया। फिर क्या हुआ, दो बार गर्ल। फिर क्या हुआ, दो बार मैन। फिर क्या हुआ, चार बार वुमन। ओके, चार बार वुमन, फिर एक गर्ल एक बॉय, एक गर्ल एक बॉय। उसके बाद man woman boy, man woman boy. उसके बाद girl girl man, girl girl man. उसके बाद woman woman man man, woman woman man man. उसके बाद तीन बार वुमन, वुमन वुमन वुमन। उसके बाद मैन वुमन, मैन वुमन। उसके बाद boy woman girl, boy woman girl. उसके बाद मैन और फिर चार बार वुमन, मैन चार बार वुमन। आपको टेक्स्ट बुक में मिल जाएगा बच्चों, जिनके पास नहीं है उन्हीं के लिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, आप टेक्स्ट बुक में देख लेना। फिर girl woman man man, girl woman man man, ठीक है। उसके बाद दो बार वुमन एक बार मैन, दो बार वुमन एक बार मैन। फिर woman girl woman, woman गर्ल वुमन, उसके बाद man girl woman, man girl woman, उसके बाद दो बार मैन फिर एक बॉय, दो बार मैन एक बार बॉय, बॉयज को फुर्सत ही नहीं है शॉपिंग करने की। उसके बाद गर्ल गर्ल वुमन, बच्चों सबसे ज्यादा वुमन को बहुत शौक है, आप देखो कितना सारा शॉपिंग किया है, ठीक है ना। अभी आपको क्या करना है इसका बच्चों, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाना है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। तो आपको मैंने तरीका बताया था, क्या बताया था तरीका, आप क्या कर लेंगे, टेबल कैसे बनाएंगे देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या है बताइए, हाँ, जो हमारे बायर हैं, जो हमारे क्या शॉपर्स हैं, वो किस कैटेगरी के हैं वो लिख लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या लिख लेंगे यहाँ पे, टाइटल में लिख लेना आप लोग शॉपर, जो शॉपिंग करने आ रहे हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लिख लेंगे टेलीमार्क्स, टेली मार्क्स, और लास्ट में क्या लिख लेंगे बच्चों हम, फ्रीक्वेंसी। समझ में आ गया ना, फ्रीक्वेंसी, ठीक है। चलिए ये हमारी इस प्रकार से टेबल बन जाएगी, ठीक है। अब क्या करना है आपको, यहाँ पे बच्चों हमारे पास कितने प्रकार के लोग हैं, चार प्रकार के लोग हैं। पहला है कौन सा, सपोज वुमन, फिर मैन, फिर गर्ल, फिर बॉय, ये चार प्रकार के लोग हैं, ठीक है ना। अब आप वन बाय वन पढ़ते जाएंगे ऊपर ध्यान से, ठीक है ना, और निशान लगाते जाएंगे। और कैसे याद रखेंगे तो आप या तो पेंसिल से कट करते जाएंगे इसको, ठीक है। फिलहाल मैं यहाँ पे हाईलाइटर की मदद से इसको हाईलाइट कर लूंगा, ठीक है कि नहीं क्या। अब जैसे मान लीजिए मैंने शुरू में तीन एक साथ पढ़े, वुमन वुमन वुमन, ठीक है ना। तो अब मैं क्या करूंगा, निशान लगाऊंगा वुमन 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 पे, ठीक है। तो वुमन वुमन वुमन, तीन निशान लग गए, समझ में आ गया। चौथा भी सीधे ही लगेगा, पांचवा लगेगा तो क्रॉस में लगाना, तो पांच का गुच्छा हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप निशान लगाते रहेंगे। एक और मैं एंट्री बता दूं आपको, अगला तीन एंट्रीज हैं, गर्ल बॉय वुमन, तीन तीन ले रहा हूं, गर्ल बॉय वुमन, ठीक है। तो देख लेते हैं गर्ल बॉय वुमन कहां लगेगा हमारा। गर्ल ये रहा, गर्ल ये रहा। उसके बाद क्या था हमारा, गर्ल के बाद क्या था देखेंगे, बॉय और फिर वुमन, है ना। गर्ल के बाद क्या था, बॉय और फिर वुमन, तो गर्ल के बाद बॉय नीचे आ जाएगा, वुमन फर्स्ट लाइन में वापस आएगा। इस प्रकार से आप लगाते जाएँगे। अब वुमन में और कोई लगेगा तो क्रॉस में लगेगा, ठीक है। एक और मैं एक और बता दूँ मैं आपको, ठीक है कि नहीं क्या। चलिए अगला क्या है, एक और देख लेते हैं, Woman man, woman man girl, ठीक है, वुमन मैन गर्ल, ठीक है, वुमन मैन गर्ल। तो कैसे लगाएँगे, वुमन कहाँ है, फर्स्ट वाले में, तो देखो एक कट जाएगा ऐसे, वुमन फिर मैन गर्ल, समझ आ गया बच्चों। इस प्रकार से आप कंटिन्यू करते जाना। वुमन में और लगेगा तो फिर वापस से स्टार्ट कर देंगे डंडे लगाने, चार सीधे लगेंगे, क्रॉस में लगेगा। जब सारे डंडे लग जाएँ, सारे के सारे खत्म हो जाएँ, तो फिर आपको काउंटिंग करनी है यहाँ पे। समझ में आ गया कि नहीं क्या? तो वुमन के सामने कितना है काउंट करके देख लेना, कितने डंडे लग गए सारे मिला करके। अब ये पाँच का गुच्छा बन गया जो कट गया, चार सीधे और एक क्रॉस में, तो ऐसे पाँच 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 के मल्टीपल से बनते जाएँगे। तो आप क्या करना, सबको काउंट करके लिख देना फ्रीक्वेंसी में सामने, और फ्रीक्वेंसी का टोटल मार के चेक कर लेना आप कितने हैं, ठीक है। तो ये जो टेबुलर फॉर्म में जो भी डेटा हमारा बनेगा बच्चों, ये कहलाएगा क्या, ये कहलाएगा हमारा क्या, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। समझ में आ गया कि नहीं क्या? तो आप इस प्रकार से बना सकते हैं, इसको आप पूरा कंटिन्यू करिएगा, ठीक है। और बाद में फिर जो हमारा ये शॉपर्स हैं, कौन सा वाला, हाँ, इस साइड में जो शॉपर्स हैं ये, और जो हमारी फ्रीक्वेंसी ये, इनके बीच में हम क्या करेंगे, ग्राफ बनाएँगे। तो अब शॉपर का देखो वो, नाम है वुमन मैन गर्ल बॉय, ठीक है कि नहीं क्या, और राइट साइड में फ्रीक्वेंसी है। तो जब हम ग्राफ बनाएँगे एक्स और वाई एक्सिस पे, जब हम ग्राफ बनाएँगे एक्स और वाई एक्सिस पे, तो बच्चों नाम तो आएगा इधर नेम, नेम कहाँ आएगा, इधर तो आएगा नेम, और इधर क्या आएगा हमारा ऊपर, इधर आएगा हमारा फ्रीक्वेंसी आएगा। तो बताओ डेटा किस प्रकार का हुआ ये, यहाँ पे नीचे क्लास इंटरवल तो नहीं बन पाएँगे शॉपर के नाम से, भाई वुमन मैन बॉय गर्ल आएगा, ठीक है, और फ्रीक्वेंसी ऊपर शो करेंगे। तो बार्स जो होते हैं वो सेपरेटेड आएँगे, कंटिन्यूस क्लास इंटरवल नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे बनेगा हिस्टोग्राम। समझ में आ गया? तो ये आप लोगों का होमवर्क है, आप कोशिश करिएगा ये पूरा का पूरा फ्रीक्वेंसी टेबल भी कोशिश करना बना के, और आप ट्राई करना हिस्टोग्राम भी आपका बन जाए। बार्स जो होंगे, सॉरी हिस्टोग्राम नहीं बनेगा बच्चों, क्या बनेगा यहाँ पे, यहाँ पे तो बार ग्राफ बनेगा ना। हिस्टोग्राम कहाँ बनेगा, जहाँ क्लास इंटरवल हो जाते हैं, तो यहाँ बनेगा बार ग्राफ बच्चों, ठीक है ना।
हिस्टोग्राम में नीचे क्लास इंटरवल होने चाहिए, क्लास इंटरवल नहीं है ना, तो आप ये बना के देखिएगा, ठीक है, और फिर मुझे चेक कराना आप लोग, ठीक है कि नहीं, क्या रिस्पॉन्स दे सकते हैं आपको कि किस किस का हो गया, ठीक। तो बच्चों आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम ये एक्सरसाइज कंप्लीट कर लेंगे, सेकंड क्वेश्चन मैं डिस्कस कर लूंगा और उसके बाद क्या है हम करेंगे question number three, four and five, तीन क्वेश्चन और रह गए हैं इसके, ठीक है कि नहीं। क्या जैसा क्वेश्चन अभी मैंने सेकंड बताया वैसा ही हमारा क्या है टेबुलेटेड डाटा में कन्वर्ट करना है थर्ड क्वेश्चन का भी, तो वो हम करेंगे बच्चों नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस। आई होप आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। आप ध्यान से इसको देख लेना, समझ लेना, आपको ज़्यादा नोट करने की जरूरत नहीं इसमें, जस्ट मैंने समझाने के लिए बताया था आपको। जो पीछे का जो बैक बेसिक्स है तीन प्रकार के जो मैंने बताया पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन, कौन सा, histogram, bar graph and pie chart, तो उसको बस आप एक बार समझ के कर लेना। तो तीन प्रकार के हमारे ग्राफिकल प्रेजेंटेशन, बस नाम लिख लेना आप, ज़्यादा उसको देखने की जरूरत नहीं है, करना नहीं है उसको, मेन चीज़ समझाने के लिए मैंने बताया था कि दोनों में बेसिक फर्क क्या होता है, ठीक है। फिर एक्सरसाइज में करेंगे तो और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो उसको ध्यान से लास्ट तक एंड तक देखना आप लोग, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thanks for watching.